हेलो एवरीवन, हमारे चैनल Apka Rasoi Ghar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ कच्चे केले की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम केला को काट लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः केला लिया है। तो सबसे पहले हम सारे केले की जो ऊपर की कवर है उसे हटा लेंगे। तो इसे अगर आप पीलर की सहायता से निकाल सकते हैं तो उससे निकालें, या फिर ये नाइफ़ से बहुत ही अच्छे से निकल जाता है। तो ये देखिए हमने सारे केला को कवर से अलग कर दिया है। अब हम इसके पीसेस कट करेंगे। तो ये देखिए हम कुछ इस तरीके से गोल गोल इसका पीस काट लेंगे।
और इस केले के पीसेस को हम मोटा मोटा काटेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से।
ये केले की रेसिपी बहुत ही Easy है, बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो यहाँ पे हमने सारे केला को ये देखिए कुछ इस तरीके से कट कर लिया है। और केला को आप इस वक्त भी धो सकते हैं या फिर जब आप इसको कवर से अलग करें उस समय भी वॉश कर सकते हैं। अब कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच तेल। ये सरसों का तेल है, आप किसी भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल जब पूरा गर्म हो जाएगा तो हम इसमें एक छोटा चम्मच राई का दाना और दो तीन हरी मिर्च को टुकड़ों में तोड़ करके डाल देंगे और इसे पंद्रह से बीस सेकंड तक चटकने देंगे। साथ ही हम इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को बिल्कुल रफली चॉप कर लिए थे, उसे हम इसमें डाल देंगे। प्याज हमें इसमें पतला नहीं काटना है, मोटा मोटा ही काटेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। प्याज को हम हाई फ्लेम पे ही तकरीबन दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को हमने तीन मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें कटे हुए केले को डाल देंगे और केला को भी हम प्याज के साथ हाई फ्लेम पे ही एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। इससे केला के अंदर का हल्का सा जो कसाव होता है वो दूर हो जाएगा। अब हम इसमें आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो मैं यहाँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और इसे सुंदर बनाने के लिए हम इसमें आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। बस अब हमें इसमें कुछ भी नहीं डालना है। एक बार इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और ढक कर हम तब तक पकाएंगे जब तक कि केला सॉफ्ट ना हो जाए मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे केला को तकरीबन पकते हुए छः से सात मिनट का समय हो गया है मीडियम फ्लेम पे। तो केला जो है वो पक चुका है। तो अब बस हम गैस का फ्लेम हाई करेंगे और इसे एक से दो बार हम कुछ इस तरीके से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो ये हमारी बहुत ही मज़ेदार केला की बहुत ही झटपट बनने वाली सब्ज़ी बन करके रेडी है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे।
कच्चे केले की इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए। रेसिपी पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए thank you so much.